का अगत को है अगिट है अग करेंगे जो तैंद किलास का चप्टर वन है कैम करेंगे तो हमारा जो फिर्स पहले बताना है ठाइप सवकैरियोषिंड गरियोग दिया है the first basic combination reaction combination reaction No. 2 Decomposition reaction No. 3 Displacement की तरयस्टुम्ट मिलम पوعर ऑट औल स्वासमर और्यू तरजरिंग और्य घ्जडिuchen रर्य ब्यू डिडकिन थे Onda the च ब्यू लिखन्सर रिएांट रिक रिक्याटउ रिडिद आग्नुंगर दिख ड्क्यों डिख जान, अिरिख भिक्ट्ट thermic reaction number seven oxidation production reaction दिखिए बेसिकली जो ये आग एस पर दस लेबस 10th class ये 7 types of reactions है आप आप देख सकते हैं बोट पर मैंने 7 नाम लिखे हैं first is combination reaction second decomposition third displacement four double displacement number five neutralization reaction number six exothermic and endothermic reaction number seven oxidation reaction reaction तो आज हम पहले हम के बारे में हलका साम देता हूं combination is just two two or more reactant to combine together and form product that is combination reaction number two decomposition when big molecule break down into some plus substances two three or four components that is decomposition decomposition is also three types I will also explain this decomposition is first thermal decomposition means by applying heat the heat apply करने बाद product जया है तो या सिरे जादे रेक्टेंस पर तूरता है number two electrolytic decomposition या electrolysis तो पास करने पर वो ब्रेक हो जाता है प्रोड़क्त नमबर थीन फोटलाइटिक डीकमपोशन और फोटलाइस जो कि शनलाइट या किसी लाइट से ब्रेक होता है तो उसको बता है फोटलाइट डीकमपोशन डिस्पेस्मेंट होता है जिससे कि मोर अधिक्ति मेटल कें डिस्पेस रेस्टेक्टमेटल डबन डिस्पेस्ट बोट गटनल सब्सकेशन अचिंडर दिस्पेस्ट विर्टोड़ करते हैं और प्रोड़क्त में सॉल्ट और वोट बनाते हैं उसे बहुत है पर लिए अर्ट जला जो लिए यह नीम्युट्र हो जानी एक्षायर रिरेक्षीन और एक्षिद्धर्फ किले है जाली है और फिरेक्षिन घ्रेक्षिन अर्ट कर देखंद मिधाने अदिए जैक्षिन ओसे बोलते हैं अच्छोडिनों क्लिक्द्ट इसके आप्से इसी से एक वर्ड बनता दोनों से रिट और रेक्शन ऑफिजिशन तो हम आप बात करेंगे इसकी फर्स्ट कॉमडिशन एक्षिंट यह यह लेक्षर नमबर टू है आज का आज का कैमिकेल रेक्षिं Прय pea मुए के इसके सब्सक्वर के इसकी बात करें नहीरों अब हम हम बात करें कर देः सिंपल सब्सक्राइण के कर एक अ ब lightly आप अमधेसिह श्ग पल सी द रेक्षिंट सी ओण चिभल आब चिवह लिफंपल बात करकेंगे पल मैंगनीजिय तन that is solid this is oxygen is a gas which form mg magnesium oxide अब यह देखें आप के यहां कितने two balance करने करें यहां one है तो यहां क्या मिल्ट्पाइग टू की अब मैंशिम कितने होगा टू तो यह हमारा होगा यहां के अब इसमें दूसरा जो आता है इस प्लाइफ और कार्बने सॉलिट और इसमें हम और भी बात करेंगे हैं वह इसमें और भी बात करेंगे भी जैसे हमारे पास है मिथेन यह गैस है देखे कोई भी कार्वन कंपाउंड को भी करते हैं यह बन होता है इसको बोलते हैं कंबाश्टियन का बलते हैं इसको कंबस्टियन बन एक बन पंपाउंड इंद प्रिजन में कोई कार्वन कंपाउंड जला है इन अप्रिय प्रियुश्जन तो व्हो दो चीज़ा प्रिश्टा ने हैं कार्वन डाउट करता हैं यह तन यह कोईश्ज्टियन नहीं दो चीजे बता नहीं है, carbon dioxide जब भी रिलीज होती है, so that creates brisk effervescence, sun sunahat की आवास create होती है, और जब भी hydrogen gas रिलीज होती है, उसका हम किसी light और ये किसी fire के पास लाते हैं, तो it creates pop sound, जिसे cold ring का उपन होती है, इस तरह से, and then how many H we have, four here, so it will form H2O, but we have four, that means two H2, so now we have two, oxygen here, two here, total oxygen is four, here is only two, so to balance it, we will light two O2, we will light here, two O2, seem like we can say C2S6, this is methane, gas plus oxygen, same it will form product CO2, gas plus H2O, it will form also in the form of moisture or gas, but first thing is that, we have to see here, how many carbon we have, two, so it means it will form two carbon dioxide, how many H we have, six, so it will create, produce three S2, now count, carbon two, two balanced, oxygen two, no, it's not balanced, hydrogen six, six, but we have to balance now oxygen, two to the four and three, seven, here we have two, so thus we will write like that, seven by two O2, which means three and a half, so this is also exothermic, both reactions are exothermic reaction, it produce heat, it also produce heat, both reactions are exothermic also, okay, now, I will just write one example also, C6S12, this is glucose, if we take glucose, and we take oxygen, that is also respiration, respiration is also, respiration is also a exothermic reaction, so respiration, we inhale oxygen and exhale CO2, so that is also exothermic reaction, same thing here, we will write oxygen, because we are inhaling, because we are inhaling, how many carbon we have, six, so that means it will is six CO2, because we exhale CO2, then S2, how many H we have, 12, so that means six, now we can count six carbon, six carbon, S12, 12, now 12 oxygen and 6, 18, here we have six, we have to just make it six, 12, 6, 18, now it is balanced, okay, so now our combination reaction is done, now we will move to our next chemical types of reaction, that is decomposition, number two is decomposition, number two is decomposition reaction, Oh, there is a Mannagascar, so that's an appendix reaction, two ocksåино but suddenly, one and yet we will move out to our next chemical types, from we have to go to Don muss what happened to Data Model, the composition thermal the composition second is electro light it the composition number three is photo light it okay so we'll discuss this they can go decomposition those decomposition in which we apply heat there from heat there a per break at that thought that for example calcium carbonate that is solid is coming at the dentist in Kenya heat it is a piggy button either this or we can use heat okay same thing in the same thing so it produced calcium oxide plus carbon dioxide gases के लिए अधिए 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 गया रभादिशन में गास्ता इससे पता चलता है कि यह हमारा और यह किसका नाम है calcium oxide calcium oxide और दूसर नाम इसका quick line quick line इसका नेक्स्ट एक्जञपल मैं आपको देता हूं FeOH, Ferric Hydroxide, so we just heat it, तो यह है Iron Hydroxide, बेस है यह, इसको जो हम heat करेंगे तो यह बनाएगा Ferric Oxide, Fe2, Fe2O3, 3, plus 3 as 2 O, now we can count how many F you have to here, 2, how many O we have, 2, 2, 4, 3 and 3, 6, 2 and 2, 2, 4, so how, oh sorry, sorry, it's just 3, 3 to the 6, so 3 here, 3 here, okay, well, 3 to the 6, so this reaction is balanced now, so this is also one example of thermal decomposition, next we have lead nitrate, PB, NO, 3, twice, we just heat it, take two more, P, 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 O, P, O, P, O, 4, N, O, 2, plus O, 2, P, O, P, P, O, P, O, O, P, O, P, O, P, O. क्रणूशन फिनीश ओता है अब Lord next हम आते हैं एक लिख़ लाइयटिक दी कम पोस्टिशन दीख़ीं दीकम पॉजिशन देखिए एलेट्रोडीटिक दीकमपोसिछन का मतलब है जब प्रड्रॉक्ट्रीट पास की जाती है तो वह दो यस से ज्याद़ कंपरेंट के तर तो जाता है when we apply electric current in direction then it decomposes two or more its constituents that is known as electrolytic decomposition or you can also say electrolysis this a camera passer as to that is water example electric current then it form as two plus auto but it's not balanced so first we write it has to now it is balanced it is balanced now same like we can say an ACL this is salt the mark electric current and it is true yes we write here to then we write here to have sodium chloride for me he electric current pass to get this sodium metal a lot of glory a lot of this say that they have electrolytic decomposition next example देते हैं देखे इसमें यह होता है जब किसी भी एजेक्टिन पर एक्ट फोर वर सब्सक्राइब पास की जाता आपकी जाती है यह कोई आडिश्य लाइट पास की जाती है तो यह अपने तो यह दो से ज़्यादा तोट जाता है तो यह अपने तो यह दो से ज़्यादा तोट जाता है तो यह अपने तो यह दो से ज़्यादा तोट जाता है तो यह अपने तो यह दो से ज़्यादा तोट जाता है तो यह अपने तो यह दो से ज़्यादा तोट जाता so we have two ag plus cl2 same we have one more example two ag br sunlight two ag plus br2 so here we can see this is the example of photolytic decomposition displacement reaction double displacement reaction neutralization reaction or endothermic reactions or finally oxidation reduction reduction reactions या ये बाकि रहती है इस चप्टर में और एक्राइंस रिटी कोजन का टूपी बाइग रहता है था हम उसको नेक्स्ट लेक्ट्ट्र में होफ़ली ही कवर करेंगे so that's all goodbye see you in lecture next video